Hello friends, welcome to my channel Cb'S Online Learning. छत्तीसगढ़ के सात जिला से टोटल दस भर्ती विज्ञापन जारी किए गए हैं। इसमें दक्षिण बस्तर, धमतरी, बलरामपुर, रामानुजगंज, कबीरधाम, खैरागढ़, छुईखदान, गंडई, रायपुर, सूरजपुर, इन सभी जिला से sidhi bharti एवं sanvida bharti के लिए विज्ञापन जारी किए गए हैं। इसमें जो है शिक्षा विभाग के भी पद है, चिकित्सा विभाग के भी पद शामिल है, सहायक ग्रेड तीन और स्टेनोग्राफर, तृतीय श्रेणी, चतुर्थ श्रेणी, सभी प्रकार के जो पद है वो आपको इसके आज के इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे। टीचिंग की पद भी इसमें शामिल है। तो सभी जो प्रकार के पद है इसकी सभी की योग्यता, आवेदन पत्र, कुल पद, सैलरी, आयु सीमा संबंधी और आवेदन पत्र, आपको आवेदन किस प्रकार से करना है, सभी जानकारी आपको आज के इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि मेरे चैनल पर नेक्स्ट जॉब अपडेट की वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज की पहली वैकेंसी है कार्यालय न्यायाधीश परिवार न्यायालय दक्षिण बस्तर दंतेवाड़ा छत्तीसगढ़ की तरफ से sidhi bharti के लिए विज्ञापन जारी किया गया है। इसमें आवेदन करने की लास्ट डेट रखी गई है 11 August 2023 शाम 5 बजे तक से। पदों का विवरण देख लेते हैं। स्टेनोग्राफर हिंदी के लिए एक पद है, सहायक ग्रेड तीन के समकक्ष पद सेल अमीन, आदेशिका लेखक, टाइपिस्ट, साक्ष्य लेखक के लिए चार पद है इसमें। और आगे है वाहन चालक के लिए एक पद है, भृत्य या फर्राश के लिए तीन पद है, स्वीपर के लिए एक, वाटरमैन, चौकीदार, माली के लिए भी एक एक पद इस यहाँ पर रखे गए हैं। इस प्रकार सभी पदों को मिलाकर यहाँ पर टोटल तेरह पदों के लिए दक्षिण बस्तर दंतेवाड़ा से ये वैकेंसी निकाली गई है। पदों की संख्या जो है कम या ज़्यादा की जा सकती है। भर्ती की पात्रता एवं शर्तें देख लेते हैं। स्टेनोग्राफर हिंदी के लिए यहाँ पे पेमेंट रखा गया है अट्ठाईस हज़ार सात सौ से इक्यानवे हज़ार तीन सौ के बीच। क्वालिफिकेशन यहाँ पर न्यूनतम पैंतालीस प्रतिशत अनारक्षित वर्ग के लिए और आरक्षित वर्ग के लिए न्यूनतम चालीस प्रतिशत अंकों के साथ में यहाँ पर स्नातक परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए। साथ में छत्तीसगढ़ या मध्य मध्य प्रदेश शीघ्र लेखन तथा मुद्र लेखन बोर्ड या शासन द्वारा मान्यता प्राप्त किसी अन्य समकक्ष बोर्ड द्वारा हिंदी शीघ्र लेखन परीक्षा उत्तीर्ण करने का प्रमाण पत्र होना चाहिए। साथ में आपका डीसीए होना चाहिए, एमएस वर्ड तथा इंटरनेट का और कंप्यूटर का न्यूनतम ज्ञान होना अनिवार्य है। साथ में यहाँ पर हिंदी टाइपिंग में पाँच हज़ार की डिप्रेशन की प्रति घंटे की गति होनी चाहिए, जिसके संबंध में यहाँ पर कौशल परीक्षा ली जाएगी। नेक्स्ट है सहायक ग्रेड तीन के लिए यहाँ पर है उन्नीस हज़ार पाँच सौ से पैंसठ हज़ार के बीच में पेमेंट इसका रखा गया है। इसमें भी जो है चालीस और पैंतालीस प्रतिशत अंकों के साथ में स्नातक और साथ में डीसीए, एमएस वर्ड, कंप्यूटर का न्यूनतम ज्ञान होना चाहिए। साथ में हिंदी टाइपिंग की गति पाँच हज़ार की डिप्रेशन की प्रति घंटे की यहाँ पर हिंदी टाइपिंग की गति होनी चाहिए। वाहन चालक के लिए है उन्नीस हज़ार पाँच सौ से पैंसठ हज़ार के बीच पेमेंट रखा गया है। क्वालिफिकेशन वाहन चालक के लिए यहाँ पर आठवीं उत्तीर्ण है तो अप्लाई कर सकते हैं। साथ में यहाँ पर ड्राइविंग लाइसेंस होना अनिवार्य है। भृत्य और दफ्तरी के लिए यहाँ पर पंद्रह हज़ार छः सौ से उनचास हज़ार चार सौ के बीच पेमेंट रखा गया है। पाँचवीं उत्तीर्ण है तो अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी प्रकार का अनुभव है तो एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में आप लगा सकते हैं। नेक्स्ट है आकस्मिकता निधि, कलेक्टर दर पर वेतन पाने वाले कर्मचारी, वाटरमैन, स्वीपर, चौकीदार, माली के लिए है यहाँ पर। दक्षिण बस्तर दंतेवाड़ा द्वारा निर्धारित, कलेक्टर द्वारा निर्धारित दर पर इनका पेमेंट दिया जाएगा। पांचवी उत्तीर्ण है तो अप्लाई कर सकते हैं। आयु सीमा 18 वर्ष से 30 वर्ष तक रखी गई है और छत्तीसगढ़ के मूल निवासी, स्थानीय निवासियों से अधिकतम आयु सीमा 40 वर्ष तक से रहेगी। इसमें नियम के अनुसार छूट दी जाएगी 45 वर्ष तक से। आवेदन प्रस्तुत करने की प्रक्रिया देख लेते हैं। आवेदन पत्र लीगल साइज पेपर में पूर्णतः साफ सुथरा भरे और आवेदित पद का नाम उल्लेखित हो। कार्यालय न्यायाधीश, परिवार न्यायालय, दक्षिण बस्तर दंतेवाड़ा, छत्तीसगढ़, pin code four nine triple four nine के पते पर दिनांक 11 August 2023 शाम 5 बजे तक पंजीकृत डाक या स्पीड पोस्ट के माध्यम से ही आप आवेदन कर सकते हैं। आवेदन के साथ में अपना सभी भी, सभी जितना भी डॉक्यूमेंट है उसे सेल्फ अटेस्टेड करके आपको एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में लगाना अनिवार्य होगा। इसके Official Website की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दी गई है, वहाँ से आप ये नोटिफिकेशन की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। इसी पीडीएफ के अंत में आपको एप्लीकेशन फॉर्म का प्रारूप भी मिल जाएगा, जिसे प्रिंट निकाल कर आप फिलअप कर सकते हैं। अलग-अलग पद के लिए आपको अलग-अलग आवेदन करना पड़ेगा। नियुक्ति एवं चयन की प्रक्रिया भी दे दी गई है। ये पीडीएफ पूरा इसको डाउनलोड करके अच्छे से आप रीड कर लीजिएगा, उसके बाद ही अप्लाई कीजिएगा। चयन सूची, प्रतीक्षा सूची सभी देख दी गई है और इसका जो आगे की जानकारी होगी, जैसे कि चयन सूची हो गया, ये सभी जो इसके Official Website पर ही अपलोड की जाएगी। तो लिंक आपको इसके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप कभी भी इसका जो अपडेट है वो Official Website से देख सकेंगे। देखते हैं एप्लीकेशन फॉर्म का प्रारूप। तो इस प्रकार से एप्लीकेशन फॉर्म का प्रारूप रखा गया है। यहाँ पे पासपोर्ट साइज फ़ोटो लगाना है, नाम दिनांक सहित, और आवेदित पद का नाम, आवेदक का पूरा नाम हिंदी में, अंग्रेजी में, पिता का नाम, फिर लिंग और अपना एड्रेस डाल देना है, डेट ऑफ बर्थ डाल देना है, मोबाइल नंबर डालना है और सभी जितना भी जानकारी मांगा गया है, रोजगार कार्यालय की जानकारी, क्वालिफिकेशन डिटेल यहाँ पे डाल देना है, अनुभव है तो अनुभव यहाँ पे लगा सकते हैं और साथ में एप्लीकेशन फॉर्म के साथ जितना भी डॉक्यूमेंट आप संलग्न कर रहे हैं उसकी सूची यहाँ पर लगा देनी है। उसके बाद अंत में यहाँ पर घोषणा पत्र दे दिया गया है, जिसमें स्थान, दिनांक, आवेदक का हस्ताक्षर, नाम व पूरा पता, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी यहाँ पर लिख देंगे। मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी लिखना अनिवार्य है। पीडीएफ की Official Website की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दी गई है, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। आज की दूसरी वैकेंसी है कार्यालय जिला एवं सत्र न्यायाधीश धमतरी जिला धमतरी छत्तीसगढ़ की तरफ से यहाँ पर भर्ती विज्ञापन जारी किया गया है। ये sidhi bharti के लिए यहाँ पे विज्ञापन है, जिसमें अंतिम तिथि यहाँ पर रखी गई है 26 July 2023 शाम 5 बजे तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। पदों का विवरण देख लेते हैं। स्टेनोग्राफर अंग्रेजी के लिए एक पद है, स्टेनोटाइपिस्ट हिंदी के लिए दो पद है, सहायक ग्रेड तीन के लिए सोलह पद है। इस प्रकार टोटल यहाँ पर उन्नीस पद धमतरी जिला से निकाले गए हैं। इसमें पदों की संख्या परिवर्तनीय है। स्टेनोग्राफर के लिए यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन है हिंदी और इंग्लिश दोनों के लिए, जो मैंने पहले वाले वीडियो में बताया उसी प्रकार से इसका क्वालिफिकेशन रहेगा। अगर आप अंग्रेजी के लिए स्टेनोग्राफर अंग्रेजी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पे इंग्लिश टाइपिंग में आपको पाँच हज़ार की डिप्रेशन की प्रति घंटे की गति मांगी जाएगी। और अगर आप हिंदी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो हिंदी टाइपिंग में आपका पाँच हज़ार की डिप्रेशन की प्रति घंटे की गति मांगी जाएगी। बाकी आपको स्नातक, डीसीए और इंटरनेट का ज्ञान होना अनिवार्य है। सहायक ग्रेड तीन के लिए भी यहाँ पर डीसीए, स्नातक और हिंदी टाइपिंग की गति यहाँ पर मांगी जाती है। साथ में आगे देख लेते हैं, आयु सीमा यहाँ पे 18 से 30 वर्ष रखी गई है। छत्तीसगढ़ के मूल निवासी के लिए 40 वर्ष होती है और आयु सीमा में छूट भी दी जाएगी 45 वर्ष तक से। छत्तीसगढ़ राज्य के जो बाहर के आवेदक हैं उनके लिए आयु सीमा 30 वर्ष तक ही रहेगी। आवेदन प्रस्तुत करने की प्रक्रिया यहाँ पर देख लेते हैं। आवेदन पत्र 26 July 2023 तक बंद लिफाफे में, जिस पर बाईं ओर स्पष्ट रूप से आवेदित पद स्टेनोटाइपिस्ट हिंदी या सहायक ग्रेड तीन के पद पर sidhi bharti पर नियुक्ति हेतु आवेदन लिखा हो, कार्यालय जिला सत्र न्यायाधीश धमतरी छत्तीसगढ़ में केवल इस पंजीकृत डाक स्पीड पोस्ट के माध्यम से ही आप आवेदन कर पाएंगे। अन्य माध्यम से आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा। आवेदन पत्र के साथ में जाति, निवासी, रोजगार आदि से संबंधित और क्वालिफिकेशन से संबंधित सभी आपको डॉक्यूमेंट जो है उसकी फोटोकॉपी सेल्फ अटेस्टेड करके यहाँ पे लगाना अनिवार्य होगा। इसकी Official Website की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है। उस लिंक पर क्लिक करके आप इसके Official Website पर चले जाएंगे, जहां से आप ये नोटिफिकेशन की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। अलग-अलग पद के लिए आपको अलग-अलग आवेदन करना होगा और सभी आवेदन पर आपको पद का नाम लिखना अनिवार्य होगा। इसकी भी जो आगे की जानकारी होगी, जैसे कि चयन की सूची, तो ये सभी जो आपको इसके Official Website पर मिल जाएगी। Official Website की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में रहेगी, जहां से आप कभी भी इसकी आगे की अपडेट आप देख पाएंगे। चयन की प्रक्रिया, कौशल परीक्षा, सभी की जानकारी यहाँ पर दे दी गई है। पीडीएफ डाउनलोड करके अच्छे से रीड कर लीजिएगा, उसके बाद ही इसके लिए अप्लाई कीजिएगा। और एप्लीकेशन फॉर्म का प्रारूप भी आपको इसी, इसी Official Website के लिंक से मिल जाएगा, जिसे प्रिंट निकाल कर आप फिलअप कर सकते हैं। नेक्स्ट वैकेंसी है कार्यालय प्राचार्य नवीन शासकीय महाविद्यालय रघुनाथ नगर जिला बलरामपुर रामानुजगंज छत्तीसगढ़ की तरफ से यहाँ पर अतिथि व्याख्याता के लिए वैकेंसी निकाली गई है। इसमें नवीन शासकीय महाविद्यालय रघुनाथ नगर जिला जिला बलरामपुर रामानुजगंज छत्तीसगढ़ में शैक्षणिक सत्र 2023-24 के अध्यापन व्यवस्था के लिए निम्नलिखित विषयों में प्राध्यापक, सहायक प्राध्यापक के रिक्त पदों पर यहाँ पर अतिथि व्याख्याता हेतु आवेदन मंगाए गए हैं। आवेदन की अंतिम तिथि 24 July साढ़े चार बजे तक से रखी गई है। आवेदन पत्र पंजीकृत डाक या कोरियर द्वारा या स्वयं उपस्थित होकर कार्यालय शासकीय रानी दुर्गावती महाविद्यालय, वाड्रफ नगर, जिला बलरामपुर, रामानुजगंज, छत्तीसगढ़, pin code four nine seven double two five के पते पर आप जमा कर सकते हैं। पद का विवरण देख लेते हैं। हिंदी के लिए एक पद है, अंग्रेजी, इतिहास, अर्थशास्त्र, भूगोल, रसायन और वनस्पति शास्त्र, प्राणी शास्त्र, भौतिक शास्त्र, गणित के लिए एक एक पद है और वाणिज्य के लिए दो पद है। इस प्रकार सभी पदों को मिलाकर यहाँ पर बलरामपुर रामानुजगंज के गवर्नमेंट कॉलेज से टोटल बारह पदों के लिए यहाँ पे अतिथि व्याख्याता की वैकेंसी निकाली गई है। यहाँ पर प्रति जो कालखंड के लिए तीन सौ रुपये दिया जाएगा, प्रति दिवस अधिकतम बारह सौ रुपये दिया जाएगा और मंथली यहाँ पर अधिकतम इकतीस हज़ार दो सौ रुपये का पेमेंट आपको दिया जाएगा। अंक सूची एवं प्रमाण पत्र की सत्यापित प्रतियों के साथ पूर्ण विवरण सहित सादे कागज में आवेदन निर्धारित तिथि एवं समय के पूर्व डाक द्वारा या स्वयं उपस्थित होकर आप जमा कर सकते हैं। चयनित उम्मीदवार के विरुद्ध पुलिस या न्यायालय में कोई भी आपराधिक प्रकरण लंबित न हो तथा वह किसी अन्य शासकीय, अर्धशासकीय, शासकीय सेवा में न हो। इस बाबत शपथ पत्र कार्यभार ग्रहण करते समय प्रस्तुत करना अनिवार्य होगा। अतिथि व्याख्याता एक साथ दो महाविद्यालय में अध्यापन नहीं कर सकेगा। अतिथि व्याख्याता की सेवाएं भविष्य में नियमितीकरण का आधार नहीं बनेंगी, न ही वे अधिमानिक बर्ताव के हकदार होंगे। अध्यापन कार्य संतोषजनक नहीं होने पर उन्हें कार्य से मुक्त किया जा सकेगा। भविष्य में शासन द्वारा जिन विषयों में नियमित शिक्षकों की नियुक्ति अथवा स्थानांतरण से पद स्थापना की जाएगी, उन विषयों में कार्यरत अतिथि व्याख्या की व्यवस्था तत्काल प्रभाव से निरस्त मानी जा सकती है। और यहाँ पर लिफाफे के ऊपर अतिथि व्याख्याता का विषय एवं महाविद्यालय का नाम अवश्य अंकित करें। तो इस प्रकार से ये वैकेंसी निकाली गई है। सादे कागज में आपको अपना अपना पूरा जो रिज्यूम है लिख देना है और इसमें जो है उसको लिफाफे में भर देना है। लिफाफे के ऊपर अपना नाम पता लिख देना है, जिस एड्रेस पर भेजने को कहा गया है उस एड्रेस पर उससे उसका एड्रेस भी लिख देना है और अतिथि व्याख्याता का विषय और महाविद्यालय का नाम अनिवार्य रूप से आपको लिखना होगा। और अगर आप इसके लिए एलिजिबल अप्लाई करना चाहते हैं तो जल्द से जल्द कर लीजिएगा। इसका जो एड्रेस यहाँ पे दे दी गया दे दिया गया है, इसी एड्रेस पर आपको आवेदन करना है। आप स्वयं जाकर भी आवेदन कर सकते हैं या फिर आप स्पीड पोस्ट या पंजीकृत डाक के माध्यम से भी आवेदन कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन की जानकारी इसमें नहीं दी गई है, तो यहाँ पर जैसे कि आप हिंदी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका हिंदी विषय में जो है स्नातक स्नातकोत्तर यहाँ पर होना चाहिए, तभी आप यहाँ पे अतिथि व्याख्याता के रूप में पढ़ा पाएंगे। और इसी प्रकार अंग्रेजी, इतिहास सभी के लिए यहाँ पर स्नातकोत्तर ही मांगा जाएगा। संबंधित विषय में आपका स्नातकोत्तर है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं।
नेक्स्ट वैकेंसी है कार्यालय जिला कार्यक्रम अधिकारी महिला एवं बाल विकास विभाग जिला कबीरधाम छत्तीसगढ़ की तरफ से वॉक इन इंटरव्यू के लिए आवेदन यहाँ पे निकाले गए हैं, जिसमें सखी वन स्टॉप सेंटर में आईटी वर्कर सेवा प्रदाता के रूप में कार्य करने हेतु पात्र अभ्यर्थी से वॉक इन इंटरव्यू का आयोजन यहाँ पर किया जाएगा। वॉक इन इंटरव्यू 28 July 2023 दिन शुक्रवार को सुबह 9 बजे से 12 बजे तक कार्यालयीन जिला कार्यक्रम अधिकारी महिला एवं बाल विकास विभाग कबीरधाम में स्वयं उपस्थित होकर अपना पंजीयन कराकर आवेदन प्रस्तुत आप कर सकते हैं और वॉक इन इंटरव्यू में उपस्थित हो सकते हैं। पद का नाम है यहाँ पर आईटी वर्कर, इसके लिए एक पद है, 35 वर्ष इसकी आयु सीमा रखी गई है, 12,000 प्रति माह का इसका पेमेंट दिया जाएगा। अगर आप ग्रेजुएटेड हैं, डिप्लोमा है कंप्यूटर में या आईटी हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे 3 साल का एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। सखी वन स्टॉप सेंटर कवर्धा में रिक्त सेवा प्रदाता की जानकारी जिला कार्यक्रम अधिकारी महिला एवं बाल विकास विभाग जिला कबीरधाम से ही प्राप्त की जा सकती है। आवेदन प्रपत्र तथा सेवा के लिए आवश्यक शैक्षणिक योग्यता, अनुभव, कार्यदायित्व एवं अन्य विवरण इसकी Official Website पर आपको मिल जाएगी। Official Website की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दी गई है। आईटी वर्कर सेवा प्रदाता के लिए नियम एवं शर्तें भी दे दी गई है, जिसे आप पीडीएफ डाउनलोड करके रीड कर लीजिएगा। इसका देखते हैं वॉक इन इंटरव्यू का विवरण। वॉक इन इंटरव्यू यहाँ पे 28 July 2023 दिन शुक्रवार, स्थल है यहाँ पर वॉक इन इंटरव्यू का जो स्थान है कार्यालय महिला एवं बाल विकास विभाग, लालपुर रोड, कवर्धा, जिला कबीरधाम, छत्तीसगढ़। इस एड्रेस पर यहाँ पे वॉक इन इंटरव्यू आयोजन किया जाएगा। इसका समय देख लेते हैं, 9 बजे से 12 बजे तक आवेदन संकलन एवं पंजीयन, 1:30 बजे से 2 बजे तक से प्राथमिक दावा आपत्ति सूची का निर-, प्रकाशन और 2 से 3 बजे तक दावा आपत्ति का निराकरण किया जाएगा और 3 से 4 बजे तक अंतिम पात्रता सूची का प्रकाशन किया जाएगा और 4 से 5 बजे तक कौशल परीक्षा ली जाएगी। चयन की प्रक्रिया भी दे दी गई है। Official Website की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप ये पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। इसी पीडीएफ के अंत में एप्लीकेशन फॉर्म का प्रारूप भी दे दिया गया है, जिसमें मांगी गई सभी आवश्यक जानकारी आप फिलअप कर दीजिएगा। इसके साथ में संबंधित जितना भी डॉक्यूमेंट है सभी का सभी आप अटैच कर देना है और इस एप्लीकेशन को आपको मंगाए गए एड्रेस पर 28 July को आपको वहां पर जाकर पंजीयन कराना है और बाकी इंटरव्यू में आप उपस्थित हो सकते हैं। नेक्स्ट वैकेंसी है कार्यालय जिला शिक्षा अधिकारी जिला दक्षिण बस्तर दंतेवाड़ा छत्तीसगढ़ की तरफ से भर्ती निकाली गई है। इसमें जो है जिले में संचालित छू लो आसमान पीईटी पीएमटी आवासीय कोचिंग सेंटर बालोद एवं कारली में कक्षा 9वीं से 12वीं तक अध्ययनरत विद्यार्थियों को नीट जेईई कोचिंग हेतु शैक्षणिक सत्र 2023-24 के लिए निम्नांकित विषयों हेतु विषय विशेषज्ञ एवं अतिथि शिक्षकों की पूर्ति किए जाने हेतु निर्धारित प्रारूप में आवेदन के साथ वॉक इन इंटरव्यू कार्यालय जिला शिक्षा अधिकारी जिला दक्षिण बस्तर दंतेवाड़ा में आमंत्रित किया जाता है। इसमें डेमो और साक्षात्कार भी सम्मिलित होंगे। देख लेते हैं कौन कौन से पद हैं। विषय विशेषज्ञ शिक्षक के लिए यहाँ पर गणित विषय में दो पद है, रसायन में दो पद है, भौतिकी में दो पद है, जीव विज्ञान में दो पद है। यहाँ पे आवश्यक शैक्षणिक योग्यता M S C, B E, B Tech, M Tech है तो अप्लाई कर सकते हैं। वांछनीय योग्यता I I T S, N I T S और I I S E R, I I S C, N I S E R से या किसी मान्यता प्राप्त संस्था से उत्तीर्ण होना चाहिए एवं मान्यता प्राप्त संस्था से कोचिंग कार्य का अनुभव है उसकी प्राथमिकता दी जाएगी। प्रति माह यहाँ पर वेतन दिया जाएगा पचहत्तर हजार रुपये। अतिथि शिक्षक के लिए देख लेते हैं, गणित के लिए दो विषय दो पद है और रसायन, भौतिकी, जीव विज्ञान, अंग्रेजी, हिंदी, सामाजिक विज्ञान, संस्कृत सभी के लिए दो दो पद है। एम एस सी, एम ए या बी एड है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। मान्यता प्राप्त संस्था से अध्यापन कार्य के अनुभव को प्राथमिकता दी जाएगी। पच्चीस हज़ार इसका मंथली पेमेंट रहेगा। काउंसलर के लिए बालूद कारली इसका जो स्थान है उसके लिए दो पद है। M C A, P G D C A, B C A है तो अप्लाई कर सकते हैं। नीट जेई जैसे प्रतियोगिता परीक्षाओं का ऑनलाइन फॉर्म भरना एवं बच्चों के ऑनलाइन काउंसलिंग कार्य मान्यता प्राप्त कोचिंग संस्था से कार्य करने के अनुभव वाले को प्राथमिकता दी जाएगी। पच्चीस हज़ार इसका मंथली पेमेंट रहेगा। इसमें जो है अपना आवेदन पत्र वॉक इन इंटरव्यू के समय संपूर्ण दस्तावेज के साथ निर्धारित तिथि 26 एवं 27 July को आपको उपस्थित होना है। इसके लिए विज्ञापन की विस्तृत जानकारी आवेदन पत्र का प्रारूप जिला प्रशासन दंतेवाड़ा के Official Website पर अवलोकन आप कर सकते हैं। इसका Official Website का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है। बाकी की जानकारी भी आप ये पीडीएफ डाउनलोड करके इसे रीड कीजिएगा, उसके बाद ही इसके लिए अप्लाई कीजिएगा। डेमो एवं साक्षात्कार जिला शिक्षा प्रशिक्षण संस्था IT परिसर दंतेवाड़ा में आयोजित किया जाएगा। दस्तावेजों का सत्यापन का समय सुबह साढ़े दस से बारह बजे तक रहेगा। डेमो साक्षात्कार के पश्चात मेरिट सूची जारी किया जाएगा एवं एक विषय एवं विषय विशेषज्ञ काउंसलर आदि का का दिनांक छब्बीस सात तेईस दिन बुधवार एवं अतिथि शिक्षक का सत्ताईस सात तेईस दिन गुरुवार को दोपहर दो बजे से डेमो या साक्षात्कार लिया जाएगा। आवेदन पत्र जो है आपको इसी पीडीएफ के अंत में मिल जाएगा, जिसे प्रिंट निकाल कर आप फिलअप कर सकते हैं और इसके लिए वॉक इन इंटरव्यू में आप उपस्थित हो सकते हैं। नेक्स्ट वैकेंसी है कार्यालय प्राचार्य नवीन शासकीय महाविद्यालय जालबांधा जिला खैरागढ़ छुईखदान गंडई छत्तीसगढ़ की तरफ से अतिथि व्याख्याता के लिए ये विज्ञापन निकाला गया है। इसमें नवीन शासकीय महाविद्यालय जालबांधा जिला खैरागढ़ छुईखदान गंडई छत्तीसगढ़ के सहायक प्राध्यापक के रिक्त पद के लिए अध्यापन व्यवस्था हेतु आवेदन पत्र जमा करने की अंतिम तिथि 22 July 2023 शाम पाँच बजे तक से रखी गई है। इसमें हिंदी, अंग्रेजी, राजनीति शास्त्र, अर्थशास्त्र, इतिहास, वाणिज्य, वनस्पति शास्त्र, प्राणी शास्त्र, रसायन शास्त्र, भौतिकी शास्त्र और गणित के लिए एक एक पद है। सभी पदों को मिलाकर यहाँ पर टोटल ग्यारह पद निकाले गए हैं। सभी विषयों के लिए एक एक पद है। प्रति कालखंड तीन सौ रुपये का पेमेंट दिया जाएगा। प्रति दिवस आपको अधिकतम बारह सौ रुपये और प्रति माह अधिकतम इकतीस हज़ार दो सौ रुपये तक का पेमेंट यहाँ पर दिया जाएगा। आवेदक अपना मोबाइल नंबर आवेदन फॉर्म में अवश्य डालें। लिफाफे के ऊपर अतिथि व्याख्याता एवं विषय यहाँ पर अवश्य रूप से आपको लिखना होगा। आवेदन पत्र जो है आपको ए फोर साइज़ पेपर में ही जमा करना होगा। उसके साथ में संपूर्ण आपको जो जितना भी डॉक्यूमेंट है उसका फ़ोटोकॉपी आपको सेल्फ अटेस्टेड करके आपको लगाना होगा और इसे जो है डाक द्वारा या स्वयं उपस्थित होकर आप अब इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट इसकी 22 July रखी गई है। नेक्स्ट वैकेंसी है कार्यालय जिला विधिक सेवा प्राधिकरण धमतरी, जिला धमतरी छत्तीसगढ़ की तरफ से यहाँ पर विज्ञापन मंगाए गए, विज्ञापन निकाले गए हैं, जिसमें आवेदन करने की लास्ट डेट बाईस बाईस July रखी गई है। और इसमें देख लेते हैं आगे, इसमें जो sanvida bharti है ये, और इसमें कार्यालय इस सहायक क्लर्क के लिए एक पद है, रिसेप्शनिस्ट सह डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए एक पद है, कार्यालय भृत्य मुंशी अटेंडेंट के लिए एक पद, इस प्रकार तीन पद यहाँ पर धमतरी जिला से निकाले गए हैं। पदों की संख्या परिवर्तनीय है। और आगे देख लेते हैं भर्ती की पात्रता एवं शर्तें। यहाँ पर आवेदक जो है भारत का निवासी होना अनिवार्य है। अगर आप भारत के निवासी हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। कार्यालय सहायक क्लर्क पद के लिए पंद्रह हज़ार रुपये प्रति माह का पेमेंट रखा गया है। इसमें स्नातक मांगा गया है, साथ में कंप्यूटर का ज्ञान होना चाहिए, साथ में अच्छी टाइपिंग की गति होनी चाहिए, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। रिसेप्शनिस्ट सह डाटा एंट्री ऑपरेटर टाइपिस्ट के लिए बारह हज़ार मंथली पेमेंट रखा गया है, स्नातक। और यहाँ पर आपको जो है उत्कृष्ट मौखिक और लिखित संचार कौशल की दक्षता होनी चाहिए, शब्द एवं डाटा प्रसंस्करण की क्षमता है तो अप्लाई कर सकते हैं, साथ में आपको टाइपिंग भी आनी चाहिए। नेक्स्ट है कार्यालय भृत्य मुंशी अटेंडेंट के लिए नौ हज़ार प्रति माह का पेमेंट रखा गया है। पाँचवीं उत्तीर्ण है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। आपके पास किसी प्रकार का अनुभव है तो एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में आप लगा सकते हैं। आयु सीमा देख लेते हैं। आयु सीमा यहाँ पर 18 से 35 वर्ष तक यहाँ पे रखी गई है और यहाँ पर पाँच पाँच वर्ष की छूट भी दी जाएगी। आवेदन प्रस्तुत करने की प्रक्रिया देख लेते हैं। आवेदन पत्र बंद लिफाफे में जिसके ऊपर आवेदित पद का नाम मोटे अक्षरों में उल्लेखित हो, इसे आपको कार्यालय जिला न्याय न्यायाधीश अध्यक्ष जिला विधिक सेवा प्राधिकरण धमतरी छत्तीसगढ़ pin code four nine three double सेवन थ्री में ही आपको 22 July 2023 तक इसे कार्यालय में उपस्थित होकर जमा करना होगा। आपको इसमें किसी भी डाक द्वारा आवेदन नहीं करना है, आपको इस एड्रेस पर जाकर स्वयं उपस्थित होकर आवेदन करना है। इसकी लास्ट डेट रखी गई है 22 July 2023। आवेदन के साथ में जन्म तिथि के संबंध में प्रमाण पत्र, शैक्षणिक योग्यता प्रमाण पत्र, जाति, निवासी, रोजगार कार्यालय का पंजीयन का जीवित प्रमाण पत्र आपको संलग्न करना अनिवार्य होगा। अलग-अलग पद के लिए आपको अलग-अलग आवेदन करना होगा। इसकी जो बाकी की डिटेल भी इसको आपको इस पीडीएफ में मिल जाएगी, जिसे आप अच्छे से रीड कर लीजिएगा। इसकी Official Website की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी जा चुकी है, वहाँ से आप ये पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। इसी पीडीएफ के अंत में आपको ये एप्लीकेशन फॉर्म का प्रारूप भी मिल जाएगा, जिसे फिलअप करके आप यहाँ पर मंगाए गए एड्रेस पर जाकर अपना आवेदन जमा कर सकते हैं। नेक्स्ट वैकेंसी है राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान रायपुर की तरफ से यहाँ पर निकाली गई है। इसमें मेडिकल ऑफिसर के लिए यहाँ पर एक पद है और एस ए एस ऑफिसर के लिए एक पद है। इस प्रकार यहाँ पर दो पद है और यहाँ पर पेमेंट जो है मेडिकल ऑफिसर को लेवल टेन का पेमेंट दिया जाएगा, एस ए एस ऑफिसर को लेवल टेन का पेमेंट यहाँ पर दिया जाएगा। और इसमें टेक्निकल असिस्टेंट के लिए यहाँ पर पाँच पोस्ट है, सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट के लिए नौ पोस्ट है, असिस्टेंट इंजीनियर के लिए एक पोस्ट है, assistant engineer S G two के लिए एक पोस्ट है, टेक्नीशियन के लिए यहाँ पर सात पोस्ट है, टेक्नीशियन एस जी टू के लिए तेरह है और टेक्नीशियन एच जी वन के लिए यहाँ पर सात पोस्ट है। पर्सनल असिस्टेंट के लिए एक पोस्ट है, सीनियर प्रोफेशनल असिस्टेंट के लिए एक, सीनियर असिस्टेंट के लिए चार, असिस्टेंट एस जी टू के लिए चार पद, असिस्टेंट एस जी वन के लिए एक पद और सीनियर स्टेनोग्राफर के लिए एक पद है और स्टेनोग्राफर जी एस जी टू के लिए यहाँ पर दो पद है, स्टेनोग्राफर के लिए सीनियर स्टेनोग्राफर के लिए तीन पद और स्टेनोग्राफर एस जी टू के लिए दो पद, स्टेनोग्राफर एस जी वन के लिए एक पद, senior office attendant senior lab attendant के लिए नौ पद है, ऑफिस अटेंडेंट के लिए यहाँ पर पाँच पद है, ऑफिस अटेंडेंट लैब अटेंडेंट के लिए एक पद है एस जी वन के लिए। इस प्रकार यहाँ पर पचहत्तर पद है। आगे देखते हैं distribution of non teaching post on deputation in department. इसमें है आर्किटेक्चर के लिए यहाँ पर दो पद है और बायोटेक्निकल के लिए एक पद है, बायोमेडिकल इंजीनियरिंग के लिए यहाँ पर दो पद है, केमिकल इंजीनियरिंग के लिए यहाँ पर तीन पद है, सिविल इंजीनियरिंग के लिए यहाँ पर छः पद है, कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग के लिए यहाँ पर तीन पद है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए भी तीन पद है, electric electronics and communication engineering के लिए दो पद है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए दो पद है, मेडिकल इंजीनियरिंग के लिए तीन पद है और मेडि मेडिकल इंजीनियरिंग वर्कशॉप के लिए एक पद है, मटेरियल्स इंजीनियर के लिए यहाँ पर तीन पद है, माइनिंग इंजीनियर के लिए दो पद है और कंप्यूटर एप्लीकेशन के लिए तीन पद है, केमिस्ट्री के लिए दो पद है, और फिजिक्स के लिए यहाँ पर एक पद है, अप्लाइड जियो जियोलॉजी के लिए एक पद है और सेंट्रल कंप्यूटर सेंटर के लिए एक पद है। इसके एप्लीकेशन फॉर्म का जो फॉर्मेट है आपको इसकी Official Website पर मिल जाएगी। Official Website की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दी गई है। एप्लीकेशन के साथ में आपको अपना जितना भी डॉक्यूमेंट है सेल्फ अटेस्टेड करके आपको लगाना होगा और साथ में वहाँ पे पोस्ट का नाम भी आपको लिखना अनिवार्य है कि आप किस पद के लिए अप्लाई कर रहे हैं। और यहाँ पर एड्रेस दे दिया गया है, the registrar NIT Raipur, GE road, Raipur four nine two zero one zero Chhattisgarh. इस पर आपको 31 July 2023 तक स्पीड पोस्ट रजिस्टर्ड पोस्ट के माध्यम से आपको अप्लाई करना पड़ेगा। आगे देख लेते हैं, इसमें आगे और भी पद हैं। क्वालिफिकेशन डिटेल भी यहाँ पर दे दिया गया है, जिसे आप पीडीएफ डाउनलोड करके रीड कर लीजिएगा। NIT की तरफ से यहाँ पर टेक्निकल असिस्टेंट के लिए यहाँ पर 9 पोस्ट, जूनियर इंजीनियर के लिए, सिविल और इलेक्ट्रिकल के लिए 2 पोस्ट है, फार्मासिस्ट के लिए 1 पोस्ट है। वेतन यहाँ पर लेवल 6, 6 और 5 का यहाँ पर दिया जाएगा। टोटल 12 पोस्ट है इसमें। इसकी Official Website की लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दी गई है। इसका अप्लाई करने का लास्ट डेट इसके लिए 9 August रखा गया है। NIT की तरफ से नेक्स्ट वैकेंसी है यहाँ पर सुपरिटेंडेंट के लिए है, यहाँ पर 6 पोस्ट है, लेवल 6 का पेमेंट दिया जाएगा। पर्सनल असिस्टेंट के लिए 1 पोस्ट है, सीनियर टेक्नीशियन के लिए 10 पोस्ट है, स्टेनोग्राफर के लिए 5 पोस्ट है, सीनियर असिस्टेंट के लिए 6 पोस्ट है, जूनियर असिस्टेंट के लिए 10 पोस्ट है, टेक्नीशियन के लिए 5 और ऑफिस अटेंडेंट के लिए 15 पोस्ट है। इस प्रकार यहाँ पर टोटल अंठावन पोस्ट है और इसमें अप्लाई करने की लास्ट डेट यहाँ पर 9 August यहाँ पर रखी गई है और यहाँ पर 14 August तक आज इसका जो एप्लीकेशन है वो रिसीव किया जाएगा। और इसके Official Website की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप ये पूरा पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, इसको अच्छे से रीड कर सकते हैं। उसके बाद ही अप्लाई इसके लिए कीजिएगा। इस पर सभी पदों को यहाँ पर मिलाकर टोटल 188 पदों के लिए NIT की तरफ से ये वैकेंसी जारी की गई है। और इसमें जो है एप्लीकेशन फ़ीस भी देख लेते हैं। General, OBC and non creamy layer candidate के लिए यहाँ पर 1000 है, S T S C, P W D, E W S के लिए 500 रुपये का यहाँ पर फीस रखा गया है। तो ये टोटल 70 पेज का ये पीडीएफ है, इसे आप इसके Official Website से डाउनलोड कर लीजिएगा। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड कर दी गई है, वहाँ से आप ये पूरी जानकारी रीड कर लीजिएगा। और इसके लिए अप्लाई अगर आप एलिजिबल होंगे तो इसका क्वालिफिकेशन रीड कर लीजिएगा, एलिजिबल होंगे तो आप इसके लिए अप्लाई भी कर सकते हैं। इसमें जो इसकी लास्ट डेट है एक वैकेंसी के लिए इसमें 31 July रखी गई है और नेक्स्ट वैकेंसी के लिए 9 August रखी गई है और नेक्स्ट वैकेंसी के लिए 14 August इसकी लास्ट डेट यहाँ पे रखी गई है। अलग-अलग यहाँ पर वैकेंसी के लिए निकाले गए हैं। सभी वैकेंसी जो यहाँ पर NIT की इसको मिलाकर 188 पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। देखते हैं आज की नेक्स्ट वैकेंसी। नेक्स्ट वैकेंसी है कार्यालय आयुक्त aadim jati तथा अनुसूचित जाति विकास, इंद्रावती भवन, नया रायपुर, अटल नगर, छत्तीसगढ़ की तरफ से यहाँ पर ये वैकेंसी निकाली गई है।
इसमें aadim jati तथा अनुसूचित जाति विकास विभाग के अंतर्गत मंडल संयोजक के परिसीमित विभागीय परीक्षा के माध्यम से भर्ती aadim jati अनुसूचित जाति विकास विभाग अंतर्गत छत्तीसगढ़ अनुसूचित जनजाति अनुसूचित जाति विकास अधीनस्थ सेवा तृतीय श्रेणी अलिपिक वर्गीय भर्ती नियम 2011 एवं संशोधित नियम 2018 में उल्लेखित प्रावधान के अनुसार मंडल संयोजक के पदोन्नति कोटा में रिक्त पदों पर सहायक ग्रेड टू, सहायक ग्रेड तीन एवं छात्रावास अधीक्षक दस श्रेणी से विभागीय परिसीमित परीक्षा के माध्यम से भरे जाने हेतु यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। इसमें ऑनलाइन आवेदन करने की लास्ट डेट यहाँ पर सात August 2023 रात 12 बजे तक से रखी गई है। विभागीय परीक्षा यहाँ पर जो है संभावित तिथि है 28 August इसकी एग्जाम की डेट रखी गई है। आवेदन का जो लिंक है इसकी इस Official Website पर मिल जाएगा, यहाँ से आप आवेदन कर सकते हैं। आवेदन पत्र का प्रारूप शैक्षणिक अर्हता विभागीय उपरोक्त भर्ती नियम के अनुसार ही आवेदन किए जा सकेंगे। आवेदन जो है आपको इसमें ऑनलाइन ही करना होगा, ऑफलाइन आवेदन इसमें स्वीकार नहीं किया जाएगा या डाक के द्वारा भी आवेदन इसमें स्वीकार नहीं किया जाएगा। बाकी की जानकारी आप ये पीडीएफ डाउनलोड करके रीड कर सकते हैं। नेक्स्ट वैकेंसी है कार्यालय कलेक्टर आदिवासी विकास सूरजपुर जिला सूरजपुर छत्तीसगढ़ की तरफ से निजी चिकित्सक पद के लिए विज्ञापन जारी किया गया है। इसमें स्वास्थ्य तन स्वास्थ्य मन स्वास्थ्य सुरक्षा योजना अंतर्गत यहाँ पर शैक्षणिक सत्र 2023-24 हेतु सूरजपुर जिले में संचालित स्वास्थ्य सेवाओं की अनुपलब्धता वाले छात्रावास आश्रमों में निवासरत छात्रों के स्वास्थ्य परीक्षण स्थानीय स्तर पर अनुबंध के आधार पर किए जाने हेतु निजी चिकित्सकों M B B S B A M S से निम्नांकित शर्तों के अधीन आवेदन जो है 24 July तक यहाँ पर आमंत्रित किए जाते हैं। कार्यालयीन दिवस तक आमंत्रित यहाँ पर किए जाते हैं। इसमें चिकित्सक को माह में कम से कम दो बार अनुबंधित संस्था के छात्र छात्राओं को स्वास्थ्य परीक्षण किया जाना होगा और अनुबंधित चिकित्सक को 50 सीटर छात्रावास आश्रम के छात्र छात्राओं के चिकित्सकीय परीक्षण हेतु यहाँ पे सात सौ पचास रुपये प्रति भ्रमण दिया जाएगा। सौ सीटर है तो यहाँ पे बारह सौ प्रति भ्रमण के लिए पेमेंट आपको दिया जाएगा। स्वास्थ्य तन स्वास्थ्य मन हेतु आवेदन करने वाले चिकित्सक, शासकीय चिकित्सक, अर्धशासकीय संस्था में संविदा नियमित रूप से कार्यरत नहीं होना चाहिए। तद संबंधी शपथ पत्र यहाँ पे प्रस्तुत करना होगा आवेदन के साथ में। तो अगर आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। M B B S, B A M S है तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। तो ये थी आज की वैकेंसी। तो आज के इस वीडियो में मैंने टोटल सात जिला से जो दस भर्ती विज्ञापन जारी किया गया है उसके बारे में आपको जानकारी दे दी है। सभी पदों को मिलाकर यहाँ पे लगभग तीन सौ पद यहाँ पर हो रहे हैं। तो यहाँ पर जो है अगर आप इसके जो अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। सभी की जिलावार Official Website की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दी गई है। वहाँ से आप जिस जिला के लिए आवेदन करना चाहते हैं उसकी जो वैकेंसी है वो उसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और और पीडीएफ को अच्छे से रीड कर लीजिएगा, उसके बाद ही अप्लाई कीजिएगा। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही फ्रेंड्स। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो इसे लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा और ये वीडियो अधिक से अधिक लोगों को शेयर करें ताकि उन तक भी ये जो वीडियो है, जो वैकेंसी है उसकी जानकारी पहुंच सके और बाकी लोग भी इसके लिए अप्लाई कर सके। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि मेरे चैनल पर नेक्स्ट जॉब अपडेट की वीडियोस आप तक पहुंच सके। आज का मेरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।